शिक्षा विभाग के सभी कार्मिकों की ऑनलाइन photo verification का कार्य अभी चल रहा है और ये जो ऑनलाइन photo verification का कार्य है वो शाला दर्पण पर चल रहा है। तो यदि अभी तक आप लोगों ने भी शाला दर्पण पर अपनी नई फोटो अपलोड नहीं करी तो आप लोग किस प्रकार से कर सकते हैं, मेरे चैनल पर वो वीडियो मिल जाएगी। आप लोग उसको देखकर 10 के बी से 20 के बी के बीच में साइज़ किस प्रकार से करना है और साइज़ कम करने के बाद में आपको फ़ोटो किस प्रकार से चेंज करनी है, अपडेट करनी है, वो वीडियो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में मिल जाएगी और इस वीडियो के लास्ट में भी यहाँ पर मिल जाएगी। अब फोटो आप लोगों ने अपलोड कर दी है। अब अपलोड करने के बाद में यहाँ पर स्टाफ लॉगिन के ऊपर उसका वेरिफिकेशन किया जाएगा और ये जो वेरिफिकेशन है ये पीओ सर की स्टाफ आईडी से होगा, यानी कि आपके विद्यालय के जो पीओ सर है उनकी जो स्टाफ लॉगिन वाली आईडी है उस आईडी से यहाँ पर आप लोगों की फोटो का वेरिफिकेशन होगा। तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप लोगों की photo verification होगी। इससे पहले यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि शाला दर्पण स्टाफ इंटू राशि पोर्टल से संबंधित जो भी ऑनलाइन अपडेट होती है उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। और यदि आप लोग भी शिक्षा विभाग से संबंधित इस प्रकार की इंपॉर्टेंट वीडियो या फिर हर प्रकार के आदेश ऑर्डर की कॉपी चाहते हैं तो आप लोग मेरे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, आप लोग उससे क्लिक कर कर मेरे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर पीओ सर की जो स्टाफ आईडी है उससे आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन हो जाना है। लॉगिन हो जाने के बाद में इस तरह का पेज यहाँ पर आपके सामने ओपन हो जाएगा। लॉगिन हो जाने के बाद में इस साइड में इस पेज के ऊपर आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, उस ऑप्शन का नाम है एम्प्लॉय वेरिफिकेशन। आप लोगों को सिंपल से इस एम्प्लॉय वेरिफिकेशन वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। एम्प्लॉय वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो नीचे एक और ऑप्शन ओपन हो जाएगा, वर्किंग एम्प्लॉय वेरिफिकेशन। तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद में पीओ सर की अधीनस्थ विद्यालय की जो जितने भी स्कूल है सभी स्कूलों के नाम यहाँ पर शो हो जाएंगे। अब आप जिस स्कूल के कार्मिक की यहाँ पर आप लोगों को वेरिफिकेशन करना है, photo verification करना है, उस स्कूल के नाम पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर उन सभी कार्मिकों का नाम यहाँ पर शो हो जाएंगे, है ना। उनका नाम, विषय, विभाग में प्रथम नियुक्ति तिथि, ये सारी डिटेल आपके सामने यहाँ पर शो हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पर दो तीन नोट दिए गए हैं। पहला नोट है कि ये जो सारी सूचना वो prapatra 10 से ली गई है। एक बार मिलान होने के पश्चात इसमें किसी भी सूचना का विद्यालय स्तर से अपडेट संभव नहीं होगा। यदि आप लोगों ने किसी भी कार्मिक की एक बार इसको वेरीफाई कर दिया है तो वो बाद में अपडेट नहीं हो सकती, यानी चेंज नहीं हो सकती है। ये प्रक्रिया प्रारंभ करते समय कार्मिक का आगे दिए गए उससे संबंधित दस्तावेज के साथ उपस्थित होना आवश्यक है। यानी कि आप लोग जिस भी कार्मिक का वेरिफिकेशन कर रहे हो आप लोग उस कार्मिक को अपने पास में बिठाइए और सारी डिटेल को मैच कराते समय और उनके कार्मिक आधार कार्ड, सेवा कार्मिक सेवा पंजिका और कार्मिक पहचान दस्तावेज, यानी कि जो भी फोटो आईडी वो साथ में लेके आए हैं उसके आधार पर आप लोगों को यहाँ पर वेरिफिकेशन करना है। तो यहाँ पर मैंने एक किसी कार्मिक को सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट करने के बाद में इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब देखिए एंट्री करने से पूर्व यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण निर्देश दिए उसको एक बार आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा। अब देखिए उसके बाद में इस तरह का पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। आप लोगों को वेरिफिकेशन करने से पहले यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बिंदु दिए गए हैं, उस बिंदु को पढ़ना बहुत ही जरूरी है। सबसे पहले है आधार नंबर, यानी कि आधार पोर्टल पर आधार संख्या से सूचना का मिलान कर भौतिक रूप से सही पाया गया है, सूचना दर्ज करनी है। यानी कि यहाँ पर कार्मिक का आधार कार्ड नंबर लिखा हुआ होगा, यहाँ से आप लोग उस आधार कार्ड को मिला लीजिएगा। उस, उसके आगे यहाँ पर देखिए पिता का नाम, जन्मतिथि और जेंडर लिखा हुआ होगा। तो अब यहाँ पर आपको फिजिकल रूप से मिलान करनी है। यदि जानकारी सही है तो आप लोगों को येस वाले पे क्लिक करना है और यदि जानकारी सही नहीं तो नो वाले पे क्लिक करना है। उसके बाद में आता है आपके बॉडी मार्क्स, यानी कि कार्मिक के शरीर पर कौन सा बॉडी मार्क्स है, यहाँ पर दो बॉडी मार्क्स आप लोगों को लिखना है। बॉडी मार्क्स आपको वही लिखना है जो कि कार्मिक की सेवा पुस्तिका में यानी कि सर्विस बुक में जो बॉडी मार्क्स लिखे गए वही बॉडी मार्क्स आप लोगों को यहाँ पर लिखना है। यदि एक बॉडी मार्क्स ही लिखा हुआ है सर्विस बुक में तो आप लोग कार्मिक से दूसरा बॉडी मार्क्स पूछकर यहाँ से आपको लिख देना है और लिखने के बाद में आप लोगों को यहाँ पर यस पे क्लिक करना है। तीसरा पॉइंट आता है कार्मिक फोटो। पोर्टल पर दर्ज फोटो का फिजिकल मिलान किया गया या फिर नहीं हुआ है। यदि कार्मिक की फोटो का मिलान कर लिया गया है तो आप लोगों को यहाँ पर सिंपली यस पे क्लिक करना है। आप लोग यहाँ से फोटो को देख सकते हैं कि फोटो के वास्तव में कार्मिक की है या फिर किसी और की तो नहीं है। अब आप लोगों को यहाँ पर सेलेक्ट वाला एक ऑप्शन दिया गया है, सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएंगे, Aadhaar card, PAN card, driving licence. तो कार्मिक जो भी डॉक्यूमेंट अपने साथ में लेके आए हैं आप लोग उसके आधार पर आधार कार्ड सेलेक्ट कर सकते हैं, पैन कार्ड सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी डॉक्यूमेंट वो लेके आए हैं उसके आधार पर आप इस डॉक्यूमेंट को ऐसे सेलेक्ट कर लीजिएगा। डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के बाद में आप लोगों को यहाँ पर ब्लड ग्रुप दिया गया है, तो कार्मिक से आप लोग ब्लड ग्रुप पता कर लीजिएगा। जो भी ब्लड ग्रुप यहाँ पर दिया गया है उस ब्लड ग्रुप पे आप लोग यहाँ पर टिक कर सकते हैं। ब्लड ग्रुप पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर अगला पॉइंट आता है विभाग में प्रथम नियुक्ति तिथि। तो यहाँ पर एक बार आप लोग प्रथम नियुक्ति तिथि मिलान कर लीजिएगा, फिर वर्तमान पद पर नियुक्ति तिथि वो भी आप लोग यहाँ से मिलान कर सकते हैं। सेवा पुस्तिका से आप लोग इसको मिलान कर लीजिएगा। मिलान करने के बाद में नीचे और ऑप्शन आता है कि विभाग में प्रथम नियुक्ति का प्रकार किस प्रकार का है, यानी कि जो कार्मिक ने ज्वाइनिंग करी है तो किसके आधार पर करी थी, या फिर direct RPSC, direct non RPSC, या फिर प्रमोशन से, या फिर अनुकंपा से। तो जो भी कार्मिक पर लागू होता है वो ऐसा सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद अगला ऑप्शन आता है वर्तमान पद पर नियुक्ति का प्रकार, यानी कि कार्मिक अभी वर्तमान पद पर किस प्रकार से नियुक्त हुआ है, या फिर डायरेक्ट आरपीएससी से, डायरेक्ट नॉन आरपीएससी से, या फिर प्रमोशन से, या फिर अनुकंपा से। तो जो भी कार्मिक पर लागू होता है वो यहाँ से आप लोग उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पर एक महत्वपूर्ण नोट दिया गया है कि एक बार वेरिफिकेशन सबमिट करने के बाद में किसी भी स्तर पर सुधार या अनलॉक जैसी सुविधा उपलब्ध नहीं होगी। अतः उक्त प्रविष्टि की जारी सूचना का सत्यापन फिजिकल व विद्यालय में उपलब्ध आवश्यक रिकॉर्ड से करते हुए सबमिट करें। जब आप लोगों को लग जाए कि पूरी जानकारी बिल्कुल सही है तो यहाँ पर आप लोगों को देखिए फाइनल सबमिट वेरिफिकेशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। आप लोग सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो कार्मिक का जो डाटा है, जो सारी डाटा है, तो जो कार्मिक की फोटो है या फिर दूसरा जो डाटा है वो वेरीफाई वो वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोगों अपने विद्यालय के जो समस्त कार्मिक हैं, अधीनस्थ विद्यालय के और खुद के विद्यालय के जो समस्त कार्मिकों का photo verification करना है। तो यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा, और यदि आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि शाला दर्पण, स्टाफ विंडो, राशि पोर्टल से संबंधित जो भी इस प्रकार की महत्वपूर्ण वीडियो होती है यहाँ पर मैं बनाता रहता हूँ, तो इसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे।